नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूँ वो पांच ऐसे स्टॉक्स हैं जो मुझे लगता है यहाँ से एक काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। और देखिए, मैं जब ये बात कहता हूँ ना कि यहाँ से अच्छा रिटर्न दे सकते हैं, तो आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा। और अगर आप मेरे पुराने व्यूअर्स हैं तो मैं आपको आज याद दिला, और अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि पिछले कुछ समय में हमने जो बहुत सारे स्टॉक की चर्चा की, उनमें कुछ स्टॉक्स जो आप कह सकते हैं जो आप Undervalued हो गए, अच्छे स्टॉक्स हो गए, वो कितने अच्छे रिटर्न दे चुके हैं। और जब मैंने चर्चा की थी stock between three months, six months, seven months वो कंसोलिडेट किए या वहाँ से फाइव टू सेवन परसेंट गिरावट दिखाए। बट अगर आप आज उसे देखेंगे, देखिए पुराने स्तरों में आपको याद होगा मार्क्सन फार्मा चालीस रुपये, पचास रुपये, साठ रुपये के आसपास हमने चर्चा की मार्क्सन फार्मा के ऊपर। आपको याद होगा हमने जो स्मॉल कैप में चर्चा की थी एच यू एल के ऊपर, ये लगभग एच यू एल तो हर एक स्टॉक में पिछले छः आठ महीने के आप वीडियो देखेंगे आपको मिलेगा ही मिलेगा। और बाईस सौ, तेईस सौ, चौबीस सौ से स्टॉक ने आराम से आपको फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट का तो रिटर्न दे ही चुके हैं, ठीक है। और ये वो स्टॉक से मैं जब भी चर्चा करता एच यू एल की कि ये डिफेंसिव स्टॉक की चर्चा करता था कि ये बहुत ज़्यादा ना गिरेंगे, हाँ इन स्तरों से आपको ten to fifteen percent return दे ही देंगे। स्टॉक उससे ज़्यादा अच्छे रिटर्न दे दिए। आपको याद होगा H D F C bank तेरह सौ रुपये से चौदह सौ रुपये के आसपास जैसे ये बैंक आया था, मैंने कहा था भाई साहब बाय कीजिए, आराम आराम से एक्यूमुलेट कीजिए, मार्केट की जो नॉइसेस है उससे दूर रह करके एक्यूमुलेट कीजिए। आपको पता होगा आज स्टॉक सत्रह सौ रुपये ऊपर चला गया है और कई बार ये कहा जा रहा है कि जो आप कह सकते हैं H D B financial services है वो अपना I P O लेकर के आ रही है। तो ये चीज़ें देखिए, ये तो वो स्टॉक्स हैं जिनकी मैं बार बार चर्चा कर रहा हूँ जो डिफेंस के साथ थे, जहाँ पे जो डाउन साइड था वो बहुत ज़्यादा कम हुआ करता था। तो इसी प्रकार के कोई बहुत सारे स्टॉक की हम ऑलरेडी जो चर्चा किए थे। एक और था आपको पता होगा हेरिटेज फूड, इसकी हमने कितनी ज़्यादा चर्चा की थी, ओके। तो ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो हमने लॉन्ग टर्म के लिए बातें की थी, स्टॉक कहाँ तक आज पहुँच चुके होंगे, ठीक है। तो आज इसी के प्रकार पांच स्टॉक की मैं यहाँ पे चर्चा करने वाला हूँ। प्लीज़ वीडियो को तुरंत से लाइक कर दें ताकि यूट्यूब औरों को भी रिकमेंड करे, और चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन का बेल ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि सब्सक्राइबर हैं वो बढ़े और हमको मोटिवेशन मिले। देखिए ये जो स्टॉक है सवा दो, आप कहते हैं two point one five percent की तेज़ी दिखाया है, और ये जो स्टॉक है ये भी मैंने आप बोलेंगे तो इतने ज़्यादा बार चर्चा की है जब ये स्टॉक ट्वेंटी नाइन हंड्रेड से लेकर के थर्टी वन हंड्रेड के बीच ट्रेड करता था, और थोड़ा बहुत इवन थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास मैंने इसकी चर्चा की थी। इतनी बार रिकमेंड किया था मैंने, क्या था buy on dips, buy on dips, accumulate कीजिए, मार्केट नॉइसेस से दूर रहें। और एक जो बहुत बड़ा रीज़न था मेरा वो ये था कि जो मेरे फेवरेट आप कह सकते हैं स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर कह लीजिए, ट्रेडर कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, जो मुझे पर्सनली सबसे ज़्यादा पसंद है, जो एक्चुअल में लॉन्ग टर्म Investment को एक आप कह सकते हैं सही मायने देते हैं, उनका नाम है मिस्टर आर के दमानी जी।
वो स्टॉक को होल्ड करते थे। ओके, और मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, अभी आप खबर भी सुन रहे होंगे कि इस स्टॉक स्पेसिफिक में मिस्टर आर के दमानी जी अपना स्टॉक सेल कर चुके हैं, ठीक है। तो उसके बावजूद मुझे लग रहा है कि यहाँ पे तेज़ी होगी और स्टॉक अभी अभी वन इस टू टेन का बोनस भी दे चुका है। अब मुझे लगता है कई लोग इस स्टॉक को समझ चुके हैं क्या नाम है। स्टॉक का नाम है दोस्तों वी एस टी इंडस्ट्रीज़। यकीन मानिए, डिस्क्लोजर मैं आपको बता दूं, वी एस टी इंडस्ट्रीज़ में मेरी या मेरी फैमिली मेम्बर की Investment हो सकती है। इस स्टॉक पे मुझे लगता है मैंने दो से तीन बार बहुत ज़्यादा खरीदारी की है, ठीक है। Stock twenty nine thirty one hundred आसपास आता था, वहाँ पे खरीदारी करके thirty five thirty six hundred में मैंने सेल किया है। फिर जब स्टॉक एक बार चार साढ़े चार हज़ार के ऊपर चला गया था ना, इस स्टॉक को मैंने ट्रैक करना छोड़ दिया था। और फिर जब स्टॉक वापस से थर्टी नाइन हंड्रेड पे आया और जब मिस्टर आर के दमानी ने खबर आई थी उन्होंने सेल किया है, वापस से मैंने एक फ्रेश एंट्री ली थी और स्टॉक वहाँ से तोड़ा गया। फिर बोनस इशू आप कह सकते हैं टूटा स्टॉक बहुत ज़ोर से बोनस के बाद, और करेंटली मैं स्टॉक को होल्ड करता हूँ। और अब मेरा विजन है यहाँ पे थोड़ा एक्यूमुलेशन का है। मैं ये कतई नहीं कहता यहाँ स्टॉक स्टॉक गिरेगा ही नहीं, बिल्कुल गिर सकता है, मैं आपको बता दूँ। और स्टॉक अगर मुझे ये स्टॉक, मैं बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं फार फेस्ट तरीके से कह रहा हूँ, पहला तो है 400, ये देखना ये टूटते करेंगे नहीं। अगर ये टूटता है ना दोस्तों, तो फिर स्टॉक में जब गिरावट होगी, क्योंकि मेरा पास जो कह सकते हैं स्टॉक की होल्डिंग है वो 400 के नीचे के एवरेज में है, ओके। स्टॉक अगर मुझे 330 से लेकर के 350 के बीच मिलता है तो वापस से मैं पर्सनली बाइंग करूंगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी है। मुझे ये लगता है वी एस टी इंडस्ट्री आने वाले आने वाले समय में आपको एक काफ़ी अच्छे डिप्स देगा बाइंग के लिए। जी हाँ, मैं कह रहा हूँ डिप्स देगा बाइंग के लिए, और आपको धीरे धीरे एक्यूमुलेट करना है। स्टॉक डिविडेंड भी तीन परसेंट ज़्यादा की देता है, तो एक डिविडेंड स्टॉक भी ये रहता है, ओके। तो वी एस टी इंडस्ट्री में एक्यूमुलेट करें स्टॉक टबैको और सिन बिजनेस में। तो अगर आप सिन बिजनेस में इन्वेस्ट नहीं करते हैं, इट्स अप टू यू. मैं Investment करता हूँ तो मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ और मुझे ये स्टॉक पसंद है। नेक्स्ट स्टॉक क्या है? नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों हेरिटेज फूड। ये ना स्टॉक मुझे वापस से बहुत अच्छा लगने लग गया है, ठीक है। अभी तो कैश में आप कह सकते हैं उछल कूद चल रही है, तो मैं कुछ इसमें अभी फ्रेश बात नहीं करूँगा, लेकिन करेंटली हेरिटेज फूड में कोई भी डिप आए, मैं जब कह रहा हूँ कोई भी डिप, आई मीन कोई भी डिप आए बड़ी सी, स्टॉक 490 से लेकर के 500 के आसपास अगर आता है तो भाई साहब वो खरीदारी का मौका। और एटलीस्ट नेक्स्ट फाइव ईयर्स तो मैं बहुत ही ज़्यादा बुलिश हूँ स्टॉक में। और मैं आपको बता दूँ, मैं चाहता हूँ स्टॉक ना एक या दो क्वार्टर कुछ ख़राब नंबर्स लेके आए। जी हाँ, एक या दो क्वार्टर कुछ ख़राब नंबर आए, स्टॉक में कोई बहुत बड़ी गिरावट हो, स्टॉक 400 के भी नीचे जाए, तो वहाँ पे एक्यूमुलेट करें। पर्सनली हेरिटेज फूड में मैंने बहुत सारी आप कह सकते हैं जो प्रॉफिट बुकिंग है वो ऑलरेडी की हुई है, क्योंकि अगर आप मेरे पुराने वीडियो जैसे मैंने कहा 170 से स्टॉक में एक्यूमुलेशन करने की मैंने चर्चा की थी, 200 के नीचे स्टॉक आया था, मैंने कहा था यहाँ से जो 200 के नीचे अगर ये टिक जाता है तो थोड़ी गिरावट होगी। स्टॉक ने 170 के बाद 130 का लो भी लगाया था। जी हाँ, हर कोई बॉटम में कभी बात नहीं हो सकती, यहाँ से लो लगाया था। मेरे पास स्टॉक अप्रैल जी 150 के आसपास था, वहाँ से आप देखिए आज स्टॉक कितना ऊपर आ चुका है, ठीक है। और मैं इसीलिए कह रहा हूँ अभी नहीं ये स्टॉक बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं हाइप में है, पाँच परसेंट के सर्किट में भी है। स्टॉक अगर किसी कारणवश अगर क्योंकि स्टॉक के नंबर्स ख़राब आते हैं, कुछ वीकनेस देखने को मिलती है रॉ मटेरियल के प्राइस ऊपर जाने के कारण, तो मुझे लगता है स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आ सकती है। बट मैं बता दूं आपको, अगर क्रूड ऑयल के दाम नीचे हो जाते हैं ना भारत में, तो यकीन मानिए इन स्टॉक के लिए तो लॉटरी होगी, क्योंकि मिल्क में जो एक बहुत बड़ा आता है ना वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत होता है। और अगर आप देखेंगे कि कच्चे तेल के दाम नीचे आते हैं तो भाई साहब हेरिटेज फूड जैसी कंपनीज के लिए आने वाले समय में मार्जिन्स में भी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। Okay, so for me personally Heritage Food एक अच्छा स्टॉक है। ऑलरेडी मेरे पास या मेरी या मेरी फैमिली मेम्बर स्टॉक है दोस्तों, बट मुझे लगता है कोई भी एक बड़ी डिप ये स्टॉक की बाइंग की अपॉर्चुनिटी हो सकती है। ओके, तीसरा स्टॉक, तीसरा स्टॉक है दोस्तों इक्विटास। देखिए इक्विटास मैं इसलिए चेक कर बता रहा हूँ आपको, अभी ये स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो सेक्टर है ये मैं बता दूं थोड़ा भी डेंजर है, ये एक हाई रिस्क स्टॉक चल रहे हैं अभी। ओके, और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात नहीं है, इक्विटास अभी भी मुझे लगता है टेक्निकली वीक है, थोड़ा सा इसमें रिस्क है। डिस्क्लोजर मैं आपको फिर बता दूं कि मैं मेरी फैमिली मेम्बर इक्विटास में ना फ्रेश बाइंग स्टार्ट की थी स्टॉक जब 80 के नीचे गया था। ओके, और मैं अभी इसमें एक्यूमुलेशन मोड में सोच रहा हूँ। और बहुत सारे जो ब्रोकरेज है, एक तो मुझे याद आता है कोटक ने अभी भी कुछ रिपोर्ट निकाली है 95 रुपीज़ का, उन्होंने यहाँ से टारगेट दिया हुआ है। और मुझे ये लगता है कि आने वाले समय में ना इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक एक बहुत ही अच्छा बैंक देखने को मिल सकता है, लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। और यदि आपका विजन 2 से 3 सालों के लिए है, इक्विटास में कोई भी बाइंग एक अपॉर्चुनिटी होगी। मैं बता दूं 78 टू 80 ये ना एक बहुत बड़ा मैं कहूँगा सपोर्ट का काम करने वाला है। अगर स्टॉक इसके नीचे जाता है तो टेक्निकल जो वीकनेस है वो बहुत ज़्यादा होगी। ओके, तो ये एक चीज़ को ध्यान में रखिएगा। स्टॉक 85 रुपीज़ को तोड़ने की कोशिश कर रहा है बार बार, बट तोड़ नहीं पा रहा है। तो 85 मुझे लगता है 85 टू 88 ये नियर टर्म बड़ा रेजिस्टेंस है इस स्टॉक के लिए। But personally Equitas small finance bank accumulation के लिए for a longer term it's a great stock. और अभी जो ब्रोकरेज हाउस है वो लगातार इसमें टारगेट भी बहुत ऊपर दे रहे हैं। लेकिन मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, टारगेट ब्रोकरेज हाउस के चाहे बहुत नीचे हो या बहुत ज़्यादा ऊपर हो, बहुत ज़्यादा ना निगेटिव होना है ना बहुत ज़्यादा बुलिश होना है, अपनी अकल लगानी है, हमेशा बाजार को देखते हुए एवरेज रहना है हमको। और अगर अच्छा बैंक आपको गिरावट के मौके दे एक्यूमुलेशन के तो आपको लेने हैं। हाँ, एक बड़ा ट्रिगर जो मुझे लगता है, अगर आने वाले जो सितंबर, दिसंबर और मार्च के जो क्वार्टर्स हैं वहाँ पे अगर कंपनी अपने एनपीएस को कम करने में कामयाब होती है, चाहे वो जीएनपी हो, ठीक है, चाहे एनएनपी हो, अगर वहाँ से कुछ अच्छी खबर दे देती है तो वो बाज़ार बहुत पॉजिटिव लेगा। बट यदि अगर गिरावट हो जाती है तो यकीन मानिए फिर एक बड़ी आप कह सकते हैं गिरावट इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। पर्सनली मैं बता दूं, बहुत छोटा एक एक्यूमुलेशन मैंने स्टार्ट किया है। मैं एक बार सितंबर क्वार्टर रिजल्ट देखना चाहता हूं, उसके बाद कोई नेक्स्ट बड़ा डिसीजन लूंगा, ओके। तो आप अगर सितंबर क्वार्टर तक रुकना चाहते हैं तो रुक सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक देखिए, इस स्टॉक के ऊपर अभी हमने चर्चा की है कुछ समय पहले ही, ईएमएस सेक्टर, ये मुझे लगता है आने वाले समय में जिस तरह से रैली दिखा रहा है, कुछ ही चुनिंदा ऐसे स्टॉक्स हैं जो भाई साहब ना लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे हो सकते हैं। और इसमें मुझे एक और स्टॉक याद आया, केन्स टेक्नोलॉजी। अगर आपको याद हो, केन्स टेक्नोलॉजी में 2000, 2500, 3000 तक इतनी ज़्यादा चर्चाएं की हैं। और पर्सनली बता दूं, केन्स टेक्नोलॉजी मैंने भी बहुत ज़्यादा Investment की थी बिटवीन 25 टू 2700। जी हाँ, थोड़े ऊपरी स्तरों में एक्यूमुलेट किया था और स्टॉक से मैं पाँच सवा पाँच हज़ार रुपये में पूरी तरह से एग्जिट कर चुका हूँ। करेंटली केन्स टेक्नोलॉजी मेरे पास नहीं है। हाँ, मुझे ये लगता है अभी short to mid term Cyient DLM में ऐसा स्टॉक हो सकता है जहाँ पे थोड़ा प्रेशर देखने को मिले, और ये 690 से लेकर मुझे लगता है 650 के आसपास, 650 630 ये स्टॉक एक बार जा सकता है, क्योंकि जो उसकी पेरेंट कंपनी है साइनेट, उन्होंने अभी कुछ होल्डिंग सेल की है, तो बाज़ार में थोड़ा प्रेशर है, थोड़े इश्यूज हैं, स्टॉक में थोड़ी गिरावट हो सकती है। आने वाला सितंबर क्वार्टर कुछ आपको दशा और दिशा दे सकता है डिस्क्लोजर के रूप में, जो अभी भयंकर गिरावट हुई और 700 के आसपास इसमें मेरी फ्रेश Investment स्टार्ट हुई है, मेरी या मेरी फैमिली मेम्बर की। तो मैं आपको बता दूं, साइनेट डीएलएम में मैं यहाँ पे लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ, ठीक है, शॉर्ट टर्म की नहीं। एक्यूमुलेशन इसमें कर रहे हैं और मेरा ये मानना है Cyient DLM for a longer term ये एक बहुत अच्छा स्टॉक है। बस थोड़ा सा आपसे पेशेंस मांगेगा। अगर आप थोड़ा रिस्क कम लेना चाहते हैं तो 630 तक के आसपास का इंतज़ार करें, 630 610 के आसपास। कोई भी अगर बाज़ार में कोई भयंकर गिरावट होती है तो देखिए एक बात याद रखिएगा, ये जो स्टॉक्स होते हैं ना, जो आप इससे जो एकदम भयंकर रैली में होते हैं, अगर बाज़ार में गिरावट हो तो इन स्टॉक्स में गिरावट होती है। तो यदि ये स्टॉक 600 के आसपास आते हैं तो आप अगर फ्रेश Investment करना चाहते हैं तब कर सकते हैं। यहाँ पे मुझे लगता है एक स्टार्टिंग के लिए एक एक्यूमुलेट किया जा सकता है, बट हाँ किया जा सकता है, बट हाँ फॉर द नेक्स्ट 2 और 3 ईयर्स मुझे ये लगता है साइनेट डी एल एम एक साइट डी एल एम, जो भी अगर मैं प्रोनाउंसिएशन गलत कर रहा हूँ माफ़ कीजिएगा, साइट डी एल एम एक अच्छा स्टॉक हो सकता है। अब last but not the least, और मुझे ये लगता है ये स्टॉक यात्रा ऑनलाइन लिमिटेड, मैंने इसके बारे में चर्चा की हुई थी लास्ट टाइम में, स्टॉक 120 के आसपास ट्रेड कर रहा था, ठीक है, ये उसका 52 वीक हाई लो था, माफ़ कीजिएगा, वहाँ स्टॉक ऊपर आ चुका है। बट मुझे आज भी बात लगती है कि Yatra online for a longer term, और देखिए अब आने वाला जो दिसंबर, अ, सितंबर भी कह सकते हो, बट इतनी ज़्यादा बारिश हो चुकी है तो मुझे लगता है सितंबर उतना ज़्यादा अच्छा क्वार्टर इसके लिए नहीं रहेगा। और अगर ख़राब होता है, इसमें गिरावट आती है, तो for a longer term it's a great stock. फिर दिसंबर, फिर आप कह सकते हैं मार्च, ये दो क्वार्टर ना स्टॉक में इस बार मुझे लगता है काफ़ी अच्छे नंबर आपको देखने को मिलेंगे। और पिछले को बीच बीच में एक इस पर लॉस आता है, प्रॉफिट भी इसमें कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, दो चार करोड़ रुपए का ही है। बट हाँ, फॉर अ लॉन्गर टर्म मुझे लगता है यात्रा ऑनलाइन लिमिटेड एक री रेटिंग का हकदार है। और स्टॉक जिस दिन 150 के ऊपर गया फॉर अ लॉन्ग, आप कह सकते हैं लॉन्गर टर्म। और बस प्रॉब्लम ये है बाज़ार में अगर बहुत बड़ी गिरावट होती है ना सेंटिमेंट वाइज, तो यात्रा ऑनलाइन आपको किसी भी दिन, मैं ये नहीं कहता कि ऐसा हो ही सकता है, बट हाँ मुझे लगता है अगर इसके एक आध दो क्वार्टर अब पिछला अगला क्वार्टर ख़राब आता है, बाज़ार में बहुत बड़ी गिरावट होती है, ये स्टॉक आपको हंड्रेड के आसपास एक बार हंड्रेड टू हंड्रेड टेन आपको मिलने की एक चांस हो सकते हैं। लेकिन इसके लिए देखना ये होगा कि बाज़ार इसके नंबर्स क्या बहुत ज़्यादा बुरे आते हैं या कंपनी इस झटके को सितंबर क्वार्टर के निकाल लेती है। But for me personally Yatra online आने वाले तीन से पाँच सालों में एक काफ़ी अच्छा कह सकते हैं रिटर्न अपने निवेशकों को दे सकती है। बस हाँ, प्रॉब्लम ये है कि ये थोड़ी सी जब बाज़ार में अगर बड़ी गिरावट होगी तो वो हो सकती है। तो यदि आप वॉलेटिलिटी के लिए तैयार हैं तो ये स्टॉक अच्छा हो सकता है और for a longer term, for at least two और थ्री ईयर्स ये काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है। अगर आप चाहते हैं कि यात्रा ऑनलाइन के ऊपर एक कंप्लीट ऐसी वीडियो लेकर के आऊँ, comment बॉक्स में बताइएगा, मैं ज़रूर लाने की कोशिश करूँगा दोस्तों। तो ये पांच स्टॉक आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। वीडियो कैसी लगी हो ये ज़रूर बताइए comment बॉक्स में। यहाँ तक जुड़े रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। ये सूर्यकांत है, जय हिंद।